हाँ तो भाई सोशल मीडिया पर फ़ोटो अपलोड करनी है, पर समझ नहीं आ रहा कि इन हज़ारों ऐप्स में से कौन सा ऐप का यूज़ करूँ जो कि फ्री भी हो और अच्छा भी हो photo editing करने के लिए। तो ये video आपके लिए ही बनी है। So hello guys, welcome back to my YouTube channel the web. दोस्तों थंबनेल और टाइटल देखकर तो आपको आइडिया लग ही गया होगा कि आज की video में क्या होने वाला है। फिर भी मैं आपको बता दूं कि आज की video में मैं आपको कुछ ऐसे ऐप्स बताने वाला हूं जो कि आपको Professional Photo Editing में हेल्प करने वाले हैं। एंड लास्ट में आपको ये भी बताऊंगा कि पर्सनली मैं कौन सा ऐप सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूं एंड अगर आप बिगनर हो तो कौन सा ऐप आपके लिए बेस्ट है और अगर आप काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हो तो कौन सा ऐप आपके लिए सबसे बेस्ट है। बट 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 video को स्टार्ट करने से पहले अगर आप channel पर पहली बार आए हो तो आपको पता ही होगा कि मैं क्या कहने वाला हूँ। जी हाँ, video को लाइक और channel को सब्सक्राइब करके घंटा दबाना मत भूलना। एंड वन मोर थिंग, जो भी मैं ऐप्स आपको बताने वाला हूँ, सबसे पहले तो मैंने कोई रैंकिंग नहीं की है उन ऐप्स की, वो सभी अपने आप में बेस्ट हैं। एंड सेकेंडली ये सभी playstore में फ्रीली अवेलेबल हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं video को। तो सबसे पहला ऐप है एडोबी लाइटरूम। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, ये ऐप मोस्टली उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है जो कि अपनी फ़ोटोज़ में लाइटिंग वगैरह या कलर वगैरह एडजस्ट करना चाहते हैं। एंड ट्रस्ट मी गाइज, इस ऐप से जो आउटपुट आता है आपकी फ़ोटोज़ का बिल्कुल गजब होता है। वो बेसिक Photo Editing वाले फीचर के साथ साथ इसमें आपको काफ़ी एडवांस लेवल तक के टूल्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि फ़ोटो में एच डी आर इफेक्ट डालना, नॉइस रिडक्शन करना। बट सबसे मेन है कि इसमें आप अपने फ़ोटोज़ के एक एक कलर को मैनुअली एडजस्ट कर सकते हो, जो कि पर्सनली मुझे तो काफ़ी कूल लगता है। बट अगर बट अगर आप थोड़ा और टाइम सेव करना चाहते हो तो इसमें आपको काफ़ी सारे प्रीसेट्स भी मिल जाते हैं जो कि आपकी फ़ोटो में चार चांद के चार सौ सितारे लगा देंगे। नाउ बात करते हैं सेकंड ऐप की, जो कि है पिक्सार्ट। पिक्सार्ट उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है जो कि Professional Photo Editing करना चाहते हैं। इसमें बेसिक फीचर जैसे कि क्रॉप वगैरह, कलर्स वगैरह एडजस्ट करना, ये सब तो पॉसिबल है ही। इसी के साथ इसमें आपको काफ़ी सारे एडवांस टूल्स दिए गए हैं जिनका कि इस्तेमाल करके आप अपनी फ़ोटोज़ का लुक एकदम बदल सकते हैं। इसमें आपको काफ़ी सारे इनबिल्ट इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं, ब्यूटी का अलग से सेक्शन देखने को मिल जाता है जो कि फेस से पिंपल वगैरह हटाना, स्किन स्मूथ करने जैसे टास्क काफ़ी आराम से कर सकता है। आप काफ़ी आसानी से बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं, फोटोज़ में टेक्स्ट वगैरह ऐड कर सकते हैं, लेयर्स के साथ खेल सकते हैं। इन शॉर्ट आप बिल्कुल Professional Photo Editing कर सकते हैं, वो भी सिर्फ आपके मोबाइल फ़ोन से। Now the third app is snapseed. पहले तो ये गूगल ओन्ड ऐप है एंड बिल्कुल फ्री है। इसमें आपको ऐड भी नहीं मिलेंगे एंड काफ़ी मस्त मस्त टूल दिए गए हैं इसमें एडिटिंग के लिए। हालांकि इसमें दिए गए प्रीसेट्स इतने कुछ खास नहीं है, पर इसमें जो आपको टूल्स दिए गए हैं वो एकदम मस्त हैं। अगर आप उनका इस्तेमाल ढंग से करते हो तो आपकी फ़ोटो एकदम धमाकेदार हो जाएगी। आपको कई सारे प्रोफेशनल फीचर जैसे कि double exposure, vintage, brush tools, healing tools, lens blur वगैरह फ्री में देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि ये बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड है, यानी कि अगर आपके पास एक लो एंड डिवाइस है तो भी ये कभी हैंग नहीं होगा, जबकि पिक्सार्ट और लाइटरूम थोड़े हैवी एप्लीकेशन है जो कि अगर आपका डिवाइस थोड़ा लो एंड है तो वो कभी-कभी हैंग हो जाते हैं। तो दोस्तों अभी तक मैंने जितने भी ऐप्स आपको बताया उसमें से किसी एक का या सभी का यूज़ करके आप अपनी फ़ोटोज़ को एकदम प्रोफेशनल लुक दे सकते हो। बट जो नेक्स्ट दो ऐप मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो थोड़े डिफरेंट हैं एंड आप में से बहुत से लोगों ने शायद आज तक यूज़ ना किए हों। सो अब जिस ऐप की मैं बात करने जा रहा हूँ उसका नाम है phonto. ये आपकी फ़ोटोज़ में टेक्स्ट ऐड करने के लिए यूज़ होता है। बट अब आप लोग बोलोगे कि पहले जो ऐप बताया उसमें भी तो टेक्स्ट ऐड कर सकते थे, तो भाई रुको ज़रा।
रुको जरा, सबर करो।
असल में ये ऐप सिर्फ टेक्स्ट ऐड करने के लिए ही बनाया गया है, तो इसमें 200 प्लस फॉन्ट्स मिल जाते हैं। एंड यही नहीं, आप चाहें तो और भी फॉन्ट्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। टेक्स्ट ऐड करने के साथ साथ इसमें आपको उसको मैनिपुलेट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा फीचर दिए गए हैं, जैसे कि स्ट्रोक्स ऐड करना, बैकग्राउंड चेंज करना, शेडो डालना, कलर पैटर्न भी देख सकते हैं आप चाहें तो। सो, अगर आप टेक्स्ट या कोट वाली पिक्स अपलोड करते हो तो आपके लिए एकदम मस्त रहने वाला है। नाउ लास्ट में जो ऐप मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो मुझे काफ़ी यूनिक और कूल लगा और उसका नाम है pixaloop। इस ऐप का इस्तेमाल करके आप अपनी फ़ोटोज़ को थ्री डी इफेक्ट्स दे सकते हैं, यानी कि एक स्टिल फोटो को मोशन में ला सकते हैं जो कि काफ़ी कूल लगता है। साथ ही साथ आपको काफ़ी और कूल फीचर जैसे कि overlay effects, camera effects, filter वगैरह देखने को मिल जाते हैं। आप चाहें तो किसी भी चीज़ को मोशन में ला सकते हैं, बट ये चीज़ तब और ज़्यादा औसम लगती है जब आप आसमान या पानी को मोशन में लाते हो, तो एकदम मस्त हो जाती है आपकी फ़ोटो। हालांकि कुछ फीचर यूज़ करने के लिए आपको इसका पेड वर्जन खरीदना पड़ेगा, बट जो फ्री वर्जन है वो भी काफ़ी है आपकी फ़ोटोज़ को औसम बनाने के लिए। तो ट्राई करो यार इसको भी, एंड I am sure आपको ये बिल्कुल पसंद आएगा। और हाँ, मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप बिगिनर हो तो आपको कौन सा ऐप यूज़ करना चाहिए। तो यार मैं कहूँगा कि आप snapseed एंड lightroom का यूज़ करो, इनको सीखने में इतना कुछ टाइम नहीं लगता, बट पिक्सार्ट से ऑसम फोटोज़ बनाने के लिए आपको थोड़ा उसके साथ यूज टू होना पड़ेगा। हालांकि कुछ टाइम यूज़ करने के बाद आप इन तीनों ही ऐप को बड़े ही आसानी से यूज़ कर सकते हैं। एंड हाँ, जैसा कि बताया, टेक्स्ट वगैरह ऐड करने के लिए फ़ोटो का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट इन दी एंड अगर फोटोज़ एकदम अच्छी करनी है तो यार थोड़ा तो टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि एट द एंड आपकी स्किल मैटर करती है, ना कि कोई ऐप। सो एंड करते हैं video को, बट एक बात कहनी थी यार आप सबसे। यार यार देखो, सब मुझसे कहते हैं कि यार तेरे सब्सक्राइबर तो बढ़ नहीं रहे हैं, फिर भी तू video क्यों डालता रहता है। तो यार अभी मैं उनसे सिर्फ ये कह पाता हूँ,
क्योंकि मैं मेरा दिमाग है।
यार मैं नहीं चाहता आगे भी मेरे को ऐसा ही बोलना पड़े, तो यार प्लीज़ समझ गए होगे आप, सब्सक्राइब करो यार और video को शेयर करो ताकि यूट्यूब आगे भी रिकमेंड करे इसको। एंड हाँ, कमेंट सेक्शन में बताना कि और कौन सा मस्त सा ऐप है photo editing के लिए, ताकि मेरे को और बाकियों को भी पता चले। सो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।